हेलो एंड जय हिंद मेरे फ्यूचर फौजी भाइयों, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल ऑलवेज जीरो पर। तो भाइयों, जैसा कि आप सभी की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि भाई मैथमेटिक्स की स्ट्रेटजी वीडियो लेके आओ। कल मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, इसके अंदर मैंने आपको बताया था कि मैं आपके कैसे मैंने अपने आप को सक्सेस किया, कैसे मैंने टेक स्कोर किया भाई SSC GD 2022 के अंदर, और कैसे मैंने कम इतने कम टाइम में हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ अपना पेपर सॉल्व किया। तो उसी के बाद लोगों ने डिमांड की कि भाई मैथमेटिक्स में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, मैथमेटिक्स का स्ट्रेटजी का वीडियो सबसे पहले लेके आओ। तो भाई उसका वीडियो लेके आ चुका हूँ भाई। इसके अंदर आपके MATHS STREATGY के ऊपर बात करने वाला हूँ और कंप्लीट डिटेल में बात करूँगा भाई। और वो कौन कौन सी चीज़ों के ऊपर मैं बात करने वाला हूँ, सबसे पहले बात करूँगा आपके पेपर पैटर्न के ऊपर, दूसरी बात करूँगा चैप्टर एंड वेटेज, कौन से चैप्टर का कितना वेटेज रहता है, किस चैप्टर में से कितने ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप होते हैं। फिर रहता है टाइप्स ऑफ Students, ठीक है, फिर books, teachers and mock test, फिर मॉक टेस्ट को एनालिसिस कैसे करना है और अपनी कैलकुलेशन को स्पीड को कैसे बढ़ाना है। साथ ही मैं सिलेक्शन की जो इंपॉर्टेंट टिप्स है जो मैंने अपनाई थी वो भी मैं आज आपको इसके अंदर बताने वाला हूँ। तो भाइयों वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन वादा करता हूँ इसके बाद आपको मैथ की स्ट्रेटजी का कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप सीधे अपने काम पर लग जाओगे और सीधा सिलेक्शन की तरफ बढ़ने लग जाओगे भाई।
आप में से कोई भी कैंडिडेट SSC GD 2023 CONSTABLE की तैयारी करना चाहता है तो उसके लिए Chakshu पब्लिकेशन लेके आए बेस्ट बुक का कलेक्शन, जो कि आपके लिए नए पैटर्न पर आधारित है और इसके अंदर अट्ठाईस से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और पाँच साल के पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। भाई मैंने भी इससे स्टडी की थी और भी मेरे वन फोर्टी टू मार्क्स हैं, वन सिक्सटी में से, मतलब नाइन्टी परसेंट स्कोर मेरा रहा है। और ये बुक बहुत बेस्ट है भाई, इसके अंदर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हर प्रकार से एक्सप्लेन करके दे रखा है और हर प्रकार का मतलब इसके अंदर मोस्ट क्वेश्चन इसके अंदर दे रखा है, मेरा मानना ये है, ठीक है। और साथ साथ इन्होंने गाइड ही नहीं बल्कि प्रैक्टिस सेट भी अवेलेबल कर दिया। आप इन प्रैक्टिस सेट और गाइड को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से अपने घर मंगवा सकते हो और अपने तैयारी में चार चांद लगा सकते हो मेरे भाई।
तो भाई सबसे पहले तो अपन बात करने वाले पेपर पैटर्न के ऊपर कि पेपर का पैटर्न आता कैसा है, कितने क्वेश्चन आएंगे और कैसे सोल्व करना है। तो ये है आपका पेपर का पैटर्न, जिसके अंदर आपके प्रत्येक चार सब्जेक्ट आने वाले जीके, रीजनिंग, मैथमेटिक्स और Hindi या English. इनमें सबके बीस बीस क्वेश्चन आने वाले हैं और डबल डबल मार्क्स के होंगे, मतलब चालीस चालीस नंबर के प्रत्येक सब्जेक्ट होगी। साठ मिनट के अंदर आपको पूरा पेपर सॉल्व करना है। कई बंदों के लिए साठ मिनट कम पड़ जाती है ओनली मैथमेटिक्स की वजह से, और कई बंदों के लिए साठ मिनट बहुत सफिशिएंट हो जाती है, वो भी ओनली मैथमेटिक्स की वजह से, और एक मतलब डैम श्योर और स्मार्ट स्टडी की कैलकुलेशन से, ठीक है। मैं आपको हार्ड वर्क करना नहीं सिखा रहा यहाँ पे, केवल आपको स्मार्ट वर्क करना सिखा रहा हूँ। और उसी स्मार्ट वर्क के बलबूते पे मैंने चालीस मिनट में पूरा पेपर सॉल्व कर दिया था, वो भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ। सोच के देखो, उस प्रेशर के अंदर, एग्जाम हॉल के उस प्रेशर के अंदर चालीस मिनट के अंदर पूरा पेपर करना, वो भी हर एक क्वेश्चन ध्यान से पढ़ के, वो भी हर एक क्वेश्चन बिल्कुल सही सही, कितना माइंड सेट रहा होगा उस बंदे का। तो भाई उसी के बेसिस पर आज आपको सब कुछ बताने वाला हूँ, ठीक है। तो भाई बीस क्वेश्चन तो मैथमेटिक्स के आने वाले हैं, आप सभी लोग ही जानते हो, और वो चालीस नंबर क्या होने वाला है। लेकिन ये बीस क्वेश्चन कौन कौन से टॉपिक में से आने वाले हैं और किस टॉपिक को ज़्यादा पढ़े भाई, क्योंकि टॉपिक तो बहुत सारे हैं मैथमेटिक्स में भी। अब किस टॉपिक में से ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप होता है और कौन से टॉपिक में से हार्ड क्वेश्चन पुटअप होता है, कौन से में से आसान क्वेश्चन पुटअप होता है, उन सभी के ऊपर अपन बात करने वाले हैं भाई, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के।
तो सबसे पहले तो मैंने देखो मैथमेटिक्स के जो चैप्टर्स हैं उनको दो भागों में बांटा है। पहले ये नौ चैप्टर्स बांटे हैं और बाद में कुछ चैप्टर्स पाँच से छः चैप्टर्स उनको अलग लिया है मैंने, क्योंकि मैं जिस हिसाब से पढ़ा था उसी हिसाब से आपको बता रहा हूँ भाई, ठीक है। और जेन्युइन बात बताऊँ तो जो मैंने अभी बुक्स बताई थी चक्षु पब्लिकेशन की, उनसे मैं बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हूँ भाई मेरे, वो केवल प्रमोशन के लिए है। इतना जेन्युइन आपको यूट्यूब पर कोई बताए ना बताए मुझे उससे फर्क नहीं पड़ता, बट मैं आपके लिए जेन्युइन हूँ। आपको यही चीज़ से अंदाज़ा लग जाएगा कि मैं कितना जेन्युइन आपके लिए बात कर सकता हूँ। तो सीधा सीधा बोल रहा हूँ, उससे मेरा कोई ताल्लुकात नहीं है, केवल मैं प्रमोशन करता हूँ और उसके मेरे को चंद पैसे मिलते हैं जिससे मेरे को अपने आप को थोड़ा खर्चा पानी निकालना होता है, ठीक है, इतना ही है। बाकी मैं उनसे कभी नहीं पढ़ा। आपको जो बुक्स प्रिपेयर करनी है, आपको जो बुक्स पढ़नी है वो मैं अभी आपको इस वीडियो के आगे बताने वाला हूँ, ठीक है। अब मैं आपको बात करता हूँ नंबर सिस्टम की। S C F L C M, डेमिसी decimal number sorry, simplification, percentage, profit loss, S I, C I, ratio और ए जी एफ, नौ टॉपिक्स ऐसे हैं जिनके अंदर क्वेश्चन पुटअप होंगे। और ये सबसे बड़ा पोर्शन आपका होने वाला है आपके एग्जाम सेंटर्स में मैथमेटिक्स को लेकर, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको करना क्या है कि नंबर सिस्टम में से केवल और केवल आपका मुश्किल से एक से दो क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। और एक क्वेश्चन आपके एस सी एम का आता है, एक क्वेश्चन नंबर सिस्टम से, एक question S C F L C M से। और ये चैप्टर भी बहुत छोटे हैं, आप इनको एक एक दिन के अंदर भी कंप्लीट कर सकते हो। नंबर सिस्टम में ज़्यादा हाई आपको जाना नहीं है सी जी एल लेवल का, केवल नॉर्मल से आपको छोटी मोटी चीज़ें पढ़नी होती है, वो चीज़ों के बेसिस पर ही आपका क्वेश्चन आता है। इसमें डेसिमल नंबर और एस सी एम और इन तीनों को मिला के आपके दो नंबर मैक्सिमम पूछे जाते हैं भाई। दो नंबर से ज़्यादा का इसके अंदर क्राइटेरिया नहीं बनता है, तीन चैप्टर मिला के, number system, S C F, L C M, decimal number, इन तीनों को मिला के कभी S C F L C M का क्वेश्चन आता है तो कभी डेसिमल का आ जाता है और कभी नंबर सिस्टम का आ जाता है, ठीक है। इस प्रकार S C F L C M का क्वेश्चन परमानेंट आता है एक क्वेश्चन, और कभी नंबर सिस्टम और डेसिमल से दोनों में से एक में से क्वेश्चन पुटअप जरूर होता है, वो एक क्वेश्चन होता है। तो तीनों चैप्टर के मिला के मैक्सिमम से मैक्सिमम दो नंबर के क्वेश्चन पुटअप होते हैं भाई। दो नंबर के बोलो चाहे दो क्वेश्चन पुटअप बोलो, दो क्वेश्चन चार नंबर के हो जाते हैं तो दो क्वेश्चन पुटअप होते हैं मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद इंपॉर्टेंट आता है आपके सिंप्लीफिकेशन। सिंप्लीफिकेशन से हर बार एक क्वेश्चन आता है और कभी कभी किसी किसी शिफ्ट में दो क्वेश्चन पुटअप हो जाते हैं, लेकिन आप एक क्वेश्चन मान के चलो क्योंकि हर बार नहीं होता दो क्वेश्चन इसमें से पुटअप, कोई बाई चांस शिफ्ट जाती है इसके अंदर दो क्वेश्चन आता है, बाकी वरना एक ही क्वेश्चन आता है, ठीक है। फिर बात करें परसेंटेज की, तो परसेंटेज में डैम श्योर आपका क्वेश्चन आना है, इसमें से कोई भगवान भेजा तो भी नहीं टाल सकता, आपका दो, एक से दो क्वेश्चन इसके अंदर आने आने भाई और कंप्लीट आएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो है आपका profit and loss. Profit and loss से भाई सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पुटअप होते हैं, तीन से चार क्वेश्चन आप मान के चलो इसमें से, और ये आएगा ही आएगा, क्योंकि क्या होता है कि चैप्टर थोड़ा हार्ड भी पड़ता है बच्चों के लिए और इसके अंदर थोड़ा मतलब बच्चे कैलकुलेशन भी करते हैं वगैरह वगैरह सारा कुछ होता है ना, तो बच्चों को क्या होता है गुमराह इसके अंदर ज़्यादा होते हैं, बच्चे इसके अंदर ज़्यादा फंस जाते हैं इस चैप्टर के अंदर। और क्या होगा कि अगर तुम इस चैप्टर को नहीं पढ़ के जाओ, जो चैप्टर तुम्हें हार्ड लग रहा हो उसी से तीन चार क्वेश्चन आ गए तो भाई फिर तो तुम्हारा वैसे सिलेक्शन में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि प्रॉफिट एंड लॉस से मैक्सिमम क्वेश्चन पुटअप होते हैं, तीन से चार क्वेश्चन पुटअप होते हैं, आप इसको अच्छे से पढ़िएगा। उसके बाद आपका आता है S I and C I. तो S I and C I के अंदर आपके जो क्वेश्चन पुटअप होते हैं मेरे भाई, वो आपके कम से कम दो क्वेश्चन या एक क्वेश्चन पुटअप होता है, कभी एस आई का आता है कभी सी आई का आता है, कभी दोनों भी आ जाते हैं, तो दो क्वेश्चन आप मैक्सिमम मान के चलो मेरे भाई। रेशियो का क्वेश्चन श्योर आएगा एक क्वेश्चन, और एज का भी अपने एक क्वेश्चन पुटअप होएगा ही होएगा। टोटल इस वाले चैप्टर से, इस वाले फॉर्मेट से कितने क्वेश्चन आपके पुटअप हो रहे हैं पहले वो देख लो आप।
भाई इस वाले फॉर्मेट से पूरे बारह क्वेश्चन आपके पुटअप हो रहे हैं। इन नौ चैप्टर से आपके बारह क्वेश्चन पुटअप होंगे। बारह का मतलब है चौबीस नंबर का फॉर्मेट आपका इसी फॉर्मेट में आपको देखने को मिल जाएगा, चौबीस नंबर का मटेरियल आपको, ठीक है। अब इन चौबीस नंबर में से कैसे पढ़ना है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखो नंबर सिस्टम, एलसीएम, एचसीएफ और डेसिमल, इन तीनों को आप डायरेक्ट एक साथ पढ़ सकते हो। तीनों का सेम सिलेबस है, तीनों सेम सेम दिखता है, तो सबको सिलेबस को एक साथ पढ़ सकते हो। उसके बाद आपको पढ़ना क्या है, उसके बाद आपको सिंप्लीफिकेशन एक दिन के अंदर कंप्लीट करना है। सिंप्लीफिकेशन की प्रैक्टिस मांगता है भाई, तो सिंप्लीफिकेशन को आपको प्रैक्टिस के तौर पर करना है, ठीक है। उसके बाद है परसेंटेज, परसेंटेज आपको पढ़नी पढ़नी है। परसेंटेज के बेस पर ही आपकी पूरी मैथमेटिक्स बेस्ड है। परसेंटेज आप पढ़ोगे तो ही आपको सब कुछ करना पड़ेगा, वरना बाकी चैप्टर्स में आपको प्रॉब्लम आने वाली है। सबसे पहले परसेंटेज को क्लियर कीजिएगा, परसेंटेज ही एकमात्र बेस होती है मैथमेटिक्स की, जिससे बाकी चैप्टर्स डिपेंड होते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको पढ़ना है profit and loss. Profit and loss को मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। इसी के आपको सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको आपकी जो शिफ्ट होगी उसके अंदर देखने को मिलेंगे भाई, क्योंकि हर बार का रहा है दो हज़ार में, दो हज़ार बीस का, दो हज़ार इक्कीस का, दो हज़ार बाईस का, सबका एनालिसिस करके बैठा हूँ भाई, और इस बार सिलेक्शन भी लेके बैठा हूँ, ठीक है। तो इतना एक्सपीरियंस है मुझे, और मैं स्टूडेंट हूँ भाई, मैं हर तरीके से दौर से गुजरा हूँ। टीचर होता है ना जो आपको ये बता सकता है कि भाई कैसा क्या चीज़ आ रही है, क्योंकि वो स्टूडेंट के ऊपर डिपेंड होता है। लेकिन मैं खुद इस दौर से गुजर के आया हूँ भाई, तो मुझे अच्छे से पता है कि क्या चीज़ हो रही है और क्या चीज़ नहीं हो रही है, ठीक है। फिर एस आई और सी आई की बात करूँ तो एस आई सी आई में से आप अच्छे से पढ़िएगा। एस आई सी आई में से एक एक क्वेश्चन पुटअप होता है और ये नॉर्मल होता है, ज़्यादा हार्ड नहीं आता। दो से तीन साल के लिए पुटअप होता है भाई, दो से तीन साल के लिए इतना, इतना ब्याज था, उतना ब्याज कितना हो जाएगा क्या है, ठीक है। और एक क्वेश्चन इसमें से कभी कभी उसका भी आ जाता है किस्तों वाला, तो किस्तों वाला क्वेश्चन भी जरूर पढ़ के जाइएगा मेरे भाई। इसके अंदर जो होती है ना इंस्टॉलमेंट्स, उनका भी क्वेश्चन पढ़ के जाना है मेरे भाई। उसके बाद है रेशियो, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का एक क्वेश्चन आता है और हमेशा क्वेश्चन इसके अंदर और कुछ नहीं पुटअप होगा, केवल इतना क्वेश्चन पुटअप होगा कि भाई जो आपकी सॉरी वो है ना कि प्रथम अनुपात, द्वितीय अनुपात, तृतीय अनुपात और चतुर्थ अनुपात, इसी में से मोस्टली क्वेश्चन आता है। और कभी अगर आ जाए तो वो आपकी किस्मत खराब हो तो वो आ सकता है एलिगेशन वाला, वरना आपके मोस्टली क्वेश्चन पुटअप होगा रेशियो का, वो यही होगा कि प्रथम अनुपात, द्वितीय अनुपात, तृतीय अनुपात और चतुर्थ अनुपात। भाई मैथमेटिक्स आती है जैसे जीडी की सिंपल, ज़्यादा हार्ड नहीं आती, क्योंकि सबको पता है टाइम कम है, उस हिसाब से आपको सॉल्व करना होता है। तो भाई बच्चे टेंथ पास जाते हैं इसके अंदर, कोई ट्वेल्थ पास या बी ए मतलब ग्रेजुएशन करने वाले नहीं जाते, इसीलिए पेपर आसान आता है। बस करने वाले की मेंटालिटी क्लियर होनी चाहिए और उसको पता होना चाहिए कि कौन से क्वेश्चन छोड़ने हैं, कौन से क्वेश्चन करने हैं, कौन सा क्वेश्चन हार्ड है, कौन सा क्वेश्चन सॉल्व करने से अपने को सिलेक्शन होगा। ये चीज़ जिससे क्लियर होती है ना, वो आसान सिलेक्शन ले लेता है मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद एज का एक क्वेश्चन पुटअप हो गया होगा, तो यहाँ से आपका बारह नंबर का मटेरियल मिलेगा, मतलब बारह क्वेश्चन का मटेरियल और चौबीस नंबर का मटेरियल आपको यहाँ मिल जाएगा। और यहाँ से आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करने ही है मेरे भाई। उसके बाद बचते हैं भाई आपके सात टॉपिक्स और जिनमें से आपको क्वेश्चन पुटअप होंगे। देखो एवरेज में से आपका एक क्वेश्चन पुटअप हो गया होगा, मिक्स, मिक्स, मिक्सर होगा ना, मिक्सर वाले क्वेश्चन जिसमें कि दूध और पानी का आ गया, इस प्रकार का क्वेश्चन होगा, वो आपका हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आना है, क्वेश्चन हमेशा आता है, तो वहाँ से आपका होगा, ठीक है। उसके बाद अब वर्क एंड टाइम का भी एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन, कभी कभी दो क्वेश्चन पुटअप हो जाते हैं वर्क एंड टाइम से, क्योंकि वर्क एंड टाइम से क्या होता है कि इतने सारे आदमी है, इतना काम कर रहे हैं, तो कितने आदमी कितने दिन में काम करेंगे, इसका एक क्वेश्चन हर बार आता है, कभी कभी दो क्वेश्चन भी पुटअप हो जाते हैं। टाइम एंड डिस्टेंस का हमेशा एक क्वेश्चन आएगा। ट्रेन या बोट में से दोनों में से कभी एक का ही क्वेश्चन आता है, दोनों क्वेश्चन नहीं आएंगे, या तो ट्रेन का टाइम का आएगा या फिर बोट एंड स्ट्रीम का आएगा, तो इसमें से एक क्वेश्चन हमेशा पुटअप होता है। बात को टू डी और थ्री डी की, तो टू डी थ्री डी में से भी भाई दो क्वेश्चन पुटअप होते हैं, एक टू डी का एक थ्री डी का, ठीक है। अब इनको कैसे पढ़ना है वो मैं बात करूँ, देखो इसमें से पहले टोटल कितना हो गया मटेरियल, एक दो दो चार पाँच छः सात और आठ, मतलब बारह क्वेश्चंस का उधर मटेरियल है और आठ क्वेश्चन का इधर मटेरियल, टोटल बीस क्वेश्चन आपके आने वाले हैं मैथमेटिक्स से, तो बीस क्वेश्चन का मटेरियल मैं आपको बता चुका हूँ। अब उसके बाद बात करता हूँ कि इसको कैसे पढ़ना है। तो भाई एवरेज आप जैसे जैसे ही आप ना उधर रेशियो प्रोपोर्शन पढ़ोगे ना तो आपका एवरेज बहुत अच्छा क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आपको मिक्सर एलिगेशन भी आपके एवरेज के साथ ही हो जाना है भाई, ठीक है। Work and time, work time, distance और ट्रेन, ये तीनों टॉपिक एक जैसे हैं। इन तीनों में से तीन क्वेश्चन पुटअप होंगे और तीनों क्वेश्चन, तीनों चैप्टर बिल्कुल सेम जैसे हैं भाई, एक साथ तीनों चैप्टर को पढ़ना आराम से हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद बात को टू डी और थ्री डी की, टू डी थ्री डी की तुम चाहो तो सौ पचास क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेना, बाकी इसके अंदर कुछ भी नहीं है, केवल आपके फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आता है, जिसके आपको आयतन को, जैसे गोल है, गोले को आपको बेलन में बदलना है, बेलन को घन क्यूब में बदलना है, क्यूब को क्यूबॉइड में बदलना है, इस प्रकार का केवल आयतन वाला क्वेश्चन आएगा और वह भी आपके केवल और केवल फॉर्मूला बेस आएगा। उसके अलावा आपको कोई कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी उसके अंदर। तो सीधे सीधे आपके सारे फॉर्मूला आपको याद होने चाहिए। अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आपके दो चैप्टर दो क्वेश्चन आपके यहाँ से क्लियर हो जाएंगे भाई। केवल और केवल आपको फॉर्मूला याद करने हैं, फॉर्मूला बेस ही क्वेश्चन आएगा यहाँ से और कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, मैं लिख के दे सकता हूँ हंड्रेड परसेंट के साथ, ठीक है भाई। ये हो जाता है आपका। तो भाई पूरा मैं आपको चालीस नंबर का मटेरियल, बीस क्वेश्चन का मटेरियल आपको बता चुका हूँ। अब तैयारी कैसे करनी है वो देखो आप। अब यहाँ से मैं आपको बता चुका कि पेपर का पैटर्न क्या रहने वाला है, चैप्टर वन का वेटेज बता चुका हूँ। अब तीसरा टॉपिक अपना कि टाइप्स ऑफ स्टूडेंट। स्टूडेंट देखो भाई, टाइप्स किस किस प्रकार के स्टूडेंट होते हैं। दो प्रकार के स्टूडेंट है भाई यहाँ पे। एक स्टूडेंट वो देखो, एक प्रकार का स्टूडेंट और दो प्रकार के स्टूडेंट, दोनों को मैं डिवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। एक स्टूडेंट वो जो कभी कभी मैथमेटिक्स पढ़ चुका है, मतलब मैथमेटिक्स का पूरा सिलेबस उसने कभी ना कभी कवर किया हुआ है पहले एग्जाम की प्रिपरेशन के अंदर, और वो थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, या चाहे दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहा हो भी तो भी उसने मैथमेटिक्स पूरी पढ़ी होगी, या SSC GD 2022 का कोई स्टूडेंट रहा हो उसने पूरी मैथमेटिक्स पढ़ रखी है, जिसका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है भाई, जिसका सिलेबस कंप्लीट है। एक दूसरा स्टूडेंट है जिसका सिलेबस ही कंप्लीट नहीं है, ठीक है। तो अब इन दोनों को डिफरेंट करके मैं आपको पूरी स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ। एक जिनका सिलेबस कंप्लीट है, तो इन भाइयों से मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि भाई सीधा सीधा ना यूट्यूब पे जाओ और जितनी मैराथन्स आप कर सकते हो जाके सर्च करो, SSC GD की गागर में सागर मैराथन ले लो, चाहे आर डब्ल्यू ए की, चाहे वो एस आई सी जी एल की हो, सी एच एस एल की हो, एम टी एस की हो, जी डी की हो, ग्रुप डी की हो, रेलवे की हो, दिल्ली पुलिस की हो, कोई सी भी हो, जाके सर्च करो मैथमेटिक्स की, या फिर एक अभी आपको बुक्स भी बताने वाला हूँ मैं, उस बुक से जहाँ से हो सके जितना हो सके केवल और केवल प्रैक्टिस करो, क्योंकि तुम्हारी सब सिलेबस तो कंप्लीट हो चुका है भाई, तुम्हें केवल प्रैक्टिस करनी है इस टाइप वाले बच्चों को।
और प्रैक्टिस करने के साथ साथ मॉक टेस्ट देना है। मॉक टेस्ट को कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले आपको केवल और केवल प्रैक्टिस पे ध्यान देना है, क्योंकि मैथमेटिक्स एक ऐसी मात्र ऐसी सब्जेक्ट है जो केवल प्रैक्टिस पे डिपेंड होती है। जो प्रैक्टिस जितनी करेगा उसका टाइम मैनेजमेंट उतना अच्छा होगा, उसकी स्पीड उतनी अच्छी बढ़ेगी और वो उतने अच्छे एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चन कर पाएगा मेरे भाई, ठीक है। दूसरे टाइप के बच्चे वो हैं जिन्होंने आज दिन तक मैथमेटिक्स का नहीं पढ़ा है पूरा सिलेबस, नए बच्चे हैं, नए नए आए हैं, तो उनको बता दूँ सबसे पहले आप आपका पूरा सिलेबस करना है, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी जल्दी एक बार सिलेबस कर लो पूरा, ठीक है। एक बार मतलब आपको पूरा पढ़ते जाना है। साथ ही में नोट्स बनाना चाहो तो नोट्स इस प्रकार से बनाना कि उनमें अगर कोई ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ बता रहे तो उसको लिख लेना, और साथ ही में कोई अलग टाइप का क्वेश्चन आता है, जो टाइप का क्वेश्चन आपने कभी मतलब आप उस क्वेश्चन में उलझ रहे हो या क्वेश्चन नहीं बन पा रहा हो, तो उस टाइप के क्वेश्चन को अपने नोट्स के अंदर लिख लेना। इस टाइप से आपको पूरे चैप्टर्स हैं उनके नोट्स तैयार करने हैं, उसके बाद आपको उसमें प्रैक्टिस सेट प्रैक्टिस पे जाना है आपको भाई, ठीक है। सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट करना, भले आपको कुछ समझ में आए नहीं आए वो चीज़ अलग है, लेकिन जितना हो सके सबसे पहले सिलेबस कंप्लीट करो, उसके बाद आपको प्रैक्टिस पे जाना है। दोनों प्रकार के स्टूडेंट हो गए। अब इसके बाद बात करता हूँ भाई मैं BOOKS के ऊपर। तो चौथा टॉपिक अपना BOOKS का। तो BOOKS भाई जो आर डब्ल्यू वगैरह की है, रोजगार विद अंकित, उसकी एक बुक है, मतलब राहुल सर की मैथमेटिक्स की बुक है, वो बुक खरीद सकता है तो ठीक बात है, नहीं खरीद सकता तो उसकी पीडीएफ मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। अपने टेलीग्राम चैनल ऑलवेज जीरो को ज्वाइन कर लेना भाई, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, उसको ज्वाइन कर लेना। वहाँ पे मैं आपको इस बुक की और साथ में जीके वगैरह की सबकी मेरे पास सारे नोट्स वगैरह सब कुछ पड़े हैं, आपको सारे वहीं पे प्रोवाइड कराऊंगा मैं। तो ऑलवेज जीरो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, ठीक है। तो BOOKS भाई वो बुक है, उसको ज्वाइन कर लेना, उसको ले लेना भाई, उसकी पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा, या फिर आपको उसी की पूरी बुक का सॉल्यूशन आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, उसका लिंक भी मैं आपको टेलीग्राम अपने टेलीग्राम चैनल पर ही प्रोवाइड कर दूंगा प्लेलिस्ट का, वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी। आप उस प्लेलिस्ट को कम से कम पाँच, चार से पाँच बार देख लीजिएगा, पूरी सोल्व कर लीजिएगा, आपका एक क्वेश्चन भी मैथमेटिक्स का गलत नहीं होगा। दूसरा TEACHERS भाई राहुल सर मैं बता रहा हूँ आपको, क्योंकि कांस्टेबल के लिए वो बेस्ट है भाई, कांस्टेबल तक की तैयारी आपको बढ़िया करवा देंगे वो, और रोजगार भी अंकित वाले राहुल सर हैं, ठीक है। और मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट आपको मैथमेटिक्स, जिनकी मैथमेटिक्स क्लियर है ना भाई, मैं बोल रहा हूँ जिनका सिलेबस हो चुका है, मैंने दो प्रकार के डिवाइड किए थे बच्चे, जिनका सिलेबस हो चुका है ना वो अभी से मॉक टेस्ट दो मैथमेटिक्स के, सेक्शनल मॉक टेस्ट दो चाहे फुल मॉक टेस्ट दो, ठीक है। मॉक टेस्ट दो, मॉक टेस्ट देने के बाद आपको पता चलेगा कि भाई मेरा ये चैप्टर मैंने पढ़ तो सारे चैप्टर लिए, लेकिन ये वाले चैप्टर में थोड़ा वीकनेस आ रही है, इस वाले चैप्टर के क्वेश्चन नहीं बन पा रहे, तो उस वाले मॉक चैप्टर को फिर आप दोबारा रिवीजन कर सकते हो, शुरू से उस चैप्टर को दोबारा पढ़ सकते हो या उसके नोट्स वगैरह दोबारा रीड कर सकते हो। उससे आपको क्या होगा कि उस जो चैप्टर आपका कमजोर है उस पर भी आपकी पकड़ अच्छी हो जाएगी, तो आप पहले उस पर भी काम कर सकते हो। तो सबसे पहले मॉक टेस्ट दो, उससे आपको पता चलेगा, आपकी औकात पता चलेगी कि आप किस जगह बिलोंग करते हो, किस जगह डिफेंड करते हो, किस जगह स्टैंड करते हो, ठीक है। उसके बाद मॉक टेस्ट एनालिसिस कैसे करना है, जब भी आप लोग बच्चे मॉक टेस्ट दे रहे हो ना, जब भी आप मॉक टेस्ट दे रहे हो तो सबसे पहले एक घंटे में पूरा मॉक टेस्ट देना आपको साठ मिनट के अंदर, ठीक है। और कोशिश करना है कि सबसे पहले मॉक टेस्ट कंप्लीट हो। और अब मॉक टेस्ट को करना कैसे, सबसे पहले आपको चार सब्जेक्ट है ना, जैसे जीके है, रीजनिंग है, Hindi है और जी मैथमेटिक्स है। ये मैंने फॉर्मेट बताया, इसी फॉर्मेट में आपको मॉक टेस्ट को सॉल्व भी करना है। सबसे पहले आपको जीके करनी है, उसके बाद आपको क्या होगा, इसको पाँच से सात मिनट के अंदर जीके कंप्लीट करनी है। उसके बाद आपको रीजनिंग है, रीजनिंग को आपको दस से ग्यारह मिनट आपको रीजनिंग देनी है। इसके अंदर आपको पूरे बीस क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ठीक है। स्पीड इतनी होनी चाहिए भाई मेरे। और Hindi को Hindi को करने में भी देखो, जीके और Hindi ऐसी सब्जेक्ट है जिनको करने के लिए टाइम नहीं चाहिए। पाँच सेकंड के अगर क्वेश्चन पढ़ने के बाद अगर पाँच सेकंड में उसका आंसर आता है तो पाँच सेकंड में कर दोगे, नहीं आता तो फिर वो एक घंटे में भी नहीं आएगा। तुम जानते हो ये चीज़ अच्छे से। मैथमेटिक्स के लिए टाइम बचाना है, मैथमेटिक्स को आपको पूरा टाइम देना, प्रॉपर टाइम देके यहाँ पे सोल्व करना है आपको, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद फिर क्या करना है, आप मॉक टेस्ट जैसे दे लोगे तो मॉक टेस्ट देने के बाद उसको एनालिसिस करना है। आपने जितने क्वेश्चन सही किए उनको देखना है कि इन ये सही क्वेश्चन हुए हैं, इनमें को मैंने कोई तुक्का तो नहीं लगाया, और ये सही हुए हैं तो उन सभी क्वेश्चन को रीड करना है, उनको दोबारा सोल्व करना है कि भाई अब अगर ये सही वाला क्वेश्चन भी अगर मेरे आगे वाले मॉक टेस्ट में या कहीं एग्जाम में आता है तो ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। और फिर आपको जाना है अपने गलत वाले क्वेश्चन पे कि भाई ये क्वेश्चन गलत हुआ तो क्यों हुआ, और क्या इस चैप्टर में मेरे वीकनेस है, तो उस चैप्टर को दोबारा पढ़ो भाई मेरे, ठीक है। उस चैप्टर को पढ़ने के बाद उसमें जितने क्वेश्चन हो सकते हैं दस बीस पचास क्वेश्चन लगाओ, और फिर उस क्वेश्चन को जो मॉक टेस्ट के क्वेश्चन है उनको इस तरीके से सॉल्व करो कि भाई दोबारा उस टाइप का क्वेश्चन गलत ना हो। ये होता है मॉक टेस्ट एनालिसिस। कम से कम एक घंटे का टाइम मॉक टेस्ट एनालिसिस में दो। उसके बाद स्पीड कैलकुलेशन की बात करूँ तो भाई जब भी तुम मॉक टेस्ट दो तो कोशिश करो सबसे कम टाइम में तुम सोल्व कर सको, ठीक है। और साथ ही साथ तुम ये स्पीड के लिए ये कर सकते हो कि यूट्यूब पे जाके कोई मैराथन लगा लो बारह दस बारह घंटे की, उसको बैठ जाओ करने पाँच छः घंटे में, और दो की स्पीड पे करो ताकि पाँच छः घंटे में हो जाए, उसको करे बगैर उठना भी मत। और तुम्हारी इससे क्या होगा कि बैठने की सिटिंग व्यवस्था भी अच्छी हो जाएगी, तुम्हारा दिमाग भी तेज होगा, और दो अक्स की स्पीड पे करोगे ना तो भाई तुम्हारी स्पीड अपने आप बढ़ जाएगी, ठीक है। यूट्यूब पे जाके मैराथन लगानी है, उसको दो अक्स की स्पीड पे सोल्व चलने देना है और साथ ही में उसको साथ साथ सोल्व करना है, ठीक है। उससे तुम्हारी कैलकुलेशन स्पीड वैसे तेज हो जाएगी। साथ में सिलेक्शन टिप्स की बात करूँ तो भाई देखो इधर उधर भटकने में कोई फ़ायदा नहीं है, जितना हो सके केवल और केवल प्रैक्टिस पे ध्यान दो। मैथमेटिक्स केवल प्रैक्टिस मांगती है, जितनी प्रैक्टिस वो बंदा करेगा ना उसको ही सिलेक्शन होगा, इसके अलावा और किसी बंदे का सिलेक्शन नहीं होने वाला है। क्योंकि ना जीके आपका टाइम लेने वाली है, ना रीजनिंग आपका टाइम लेने वाली है, ना Hindi आपका टाइम लेने वाली है, केवल मैथमेटिक्स टाइम लेने वाली है। और जो बंदा मैथमेटिक्स में फंस गया वो सिलेक्शन रुक जाएगा भाई, ठीक है। इतनी सी ध्यान रखना। और भाई वो मेरे से जितना हो सका मैंने आपको पूरी समझाने की कोशिश की, इसके बावजूद भी अगर आपका कोई डाउट बच जाता है, इसके बावजूद भी अगर आपका कोई डाउट बच जाता है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, या फिर मैं टेलीग्राम चैनल ऑलवेज जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर भी आप मुझे अपना डाउट पूछ सकते हो। मैं आपका लास्ट जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता तब तक आपका साथ देने वाला हूँ भाई, तो वहाँ तक आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कर देना यार दोस्तों के साथ। तुम लोग शेयर नहीं करके आते हो यार, मैंने देखा कल वाली स्ट्रेटजी वीडियो को किसने शेयर नहीं किया, तो भाई सबने सारे ग्रुप्स में शेयर करके आओ, ठीक है।
और बाकी सभी लोग जुड़े रहना। जीके की स्ट्रेटजी वीडियो लाऊंगा क्योंकि जीके का अपार भंडार पड़ा है। अब उसमें से क्या चीज़ पढ़नी है, क्या चीज़ छोड़नी है, उसके लिए मैं आपको लेके आऊँगा भाई। तो उसको बहुत ज़रूरी है, उसको ज़रूर देखिएगा। और अभी आपका जब तक आपका नोटिफिकेशन नहीं आ जाता तब तक मैं आपको यही कहूँगा कि आप रीजनिंग मत पढ़ो, Hindi मत पढ़ो, केवल और जीके और मैथमेटिक्स पे फोकस कर लो। अगर जीके और मैथमेटिक्स मजबूत कर ली तो रीजनिंग और Hindi को तो तुम लास्ट के दो महीने में भी अच्छे से कवर कर सकते हो। तो अभी नवंबर तक, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, तीन महीने आपके, ढाई महीने आपके पास हैं। ढाई महीने में केवल केवल आप मैथमेटिक्स, जिनका सिलेबस नहीं हुआ वो सिलेबस करो मैथमेटिक्स और जीके का, और जिनका सिलेबस हो रखा है वो प्रैक्टिस करो मैथमेटिक्स और जीके की जितनी ज़्यादा हो सके, क्योंकि ये दोनों ही सब्जेक्ट होगी जो कि आपको अपनी फर्स्ट प्रेफरेंस दिलाएगी। बाकी सिलेक्शन तो देखो मैथ, रीजनिंग और Hindi से सिलेक्शन हो जाएगा आपका, लेकिन प्रेफरेंस दिलाने के लिए आपको जीके करनी ही पड़ेगी, तो आपको उसके भी ध्यान देना। उसकी स्ट्रेटजी वीडियो नेक्स्ट आ रहा है, तो आप लोग वीडियो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं उस नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।